NDA सरकार बाबा साहिब अंबेडकर जी के बनाए सम्विदान के प्रावधानों के प्रति संकल्प बद्ध है बाबा साहिब अंबेडकर के सम्विदान के अनुसार SC-STK आरक्षन में क्रिमी लेयर का प्रावधान नहीं कैबिनेट का सू विचारित मत है कि बाबा साहिब अम्बेट करके सम्विदान के अनुसार ही SC और STK आरक्षन की विवस्ता होनी चाहिए मानिय प्रदानमंत्री जी की अध्यक्षता में कैबिनेट में इस विशे पर विस्तृत चर्चा हुई है और कैबिनेट का सू विचारित वेल थौट थू मत है कि NDA सरकार बाबा साहिब अम्बेट करजी के बनाए सम्विदान के प्रावधानों के प्रति प्रतिबद्ध है संकल्पबद्ध है बाबा साहिब अम्बेट करजी के सम्विदान के अनुसार SC और ST के रिजर्वेशन में क्रीमी लेयर का कोई प्रावधान नहीं है के बाबा साहिब अम्बेट करके सम्विदान के अनुसार ही SC और ST का रिजर्वेशन की विवस्था होनी चाहिए ये साथियो पांच बड़े फैसले आपके सामने रखे आइल टेक सम्विदान के अनुसार्वेशन के अनुसार्वेशन के अनुसार्वेशन के बीतर आरक्षन का क्या उस पर भी कोई चर्चा हुई कैबनेट पे और क्या फैसला हुए जितनी चर्चा हुई मैंने उतना बताया आप 190 कैबनेट के फैसले हमेशा बहुत ही सबके कलेक्टिव फैसले होते है मत है ओपीनियन अभी हाल ही में मानिय सुप्रीम कोट ने आरक्षन के विशे पर एक जज़्जमेंट दिया है इस ज़्जमेंट में सुप्रीम कोट ने सी और स्टी डिजर्वेशन पर सुझाव दिये है हाज प्रदान मंत्री जी की अध्यक्षिता में कैबनेट में इस विशे पर विस्तुर्च चर्चा हुई है कैबनेट का सू विचारित मत है कि NDA सरकार बाबा साहिब अमबेटकर जी के बनाए सम्विदान के प्रति संकल्प बद्ध है बाबा साहिब अमबेटकर के सम्विदान के अनुसार S.C.S.T. के आरक्षिन में क्रिमी लेयर का प्रावदान नहीं है कैबनेट का सू विचारित मत है कि बाबा साहिब अम्बेट करके समयदान के अनुसार ही S.C. और S.T. के आरक्शन की विवस्ता होनी की